Everyone, welcome to Free Study. So this is next video for November current affairs compilation. Insights IAS PDF से मैंने ये नोट्स बनाए हैं एंड these are complete. अगर आपको भी ये नोट्स चाहिए तो आप मेरी ईमेल आईडी पर ईमेल कर सकते हैं। एंड येस, काफ़ी स्टूडेंट्स एस्पिरेंट्स पूछते हैं कि कब से जो करंट अफेयर्स के हैंड रिटन नोट्स हैं वो अवेलेबल हैं, तो सितंबर से अवेलेबल हैं। ओके, उससे पहले जो है वो काफ़ी रफ तरीके से मैंने बनाए हुए हैं, तो सिर्फ उनको मैं ही पढ़ पाती हूँ। So no use to share it with you. तो जनवरी से सितंबर तक मैं आपको नहीं दे पाऊँगी। ओके, अगर आपको सितंबर से करंट अफेयर्स के नोट्स चाहिए तो आप मेरी ईमेल आईडी पर ईमेल कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। November का 91 टू 114, जनवरी का भी, दिसंबर का भी आ जाएगा, अभी तक तो नहीं आया था वेबसाइट पर। इसके भी हमारे पास कुछ पेजेस और बचे हैं, दो और वीडियोस आएंगी, then ये कंप्लीट हो जाएगा। तो देखिए, एक नया यूएन अलायंस बना है to stave off catastrophic food crisis. तो यूएन ने एक नया अलायंस बनाया है ताकि जो फूड क्राइसिस की प्रॉब्लम है उसको देखा जा सके। तो देखिए, फूड क्राइसिस से रिलेटेड है तो आपको याद रह जाएगा कि फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने इसे लॉन्च किया है। अलायंस मीन्स जब कुछ लोग जो है वो मिल जाए तो यहाँ पे कुछ हो सकता है इंस्टीट्यूशंस या ऑर्गेनाइजेशंस मिले। नाउ ये जो आइडिया था ये प्रपोज किया था इटली ने एंड इसको फिर आगे कंटिन्यू किया फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने, क्योंकि हमारी पूरी कंट्री के अंदर या पूरे वर्ल्ड के अंदर जो फूड है वो एसेस सबको हो पाए, तो यही इनकी मनोकामना है। नाउ इसके अंदर इटली एंड जो नीदरलैंड्स हैं वो कुछ पैसे भी कंट्रीब्यूट करेंगे एंड ये एक तरीके से नेटवर्क होगा ताकि सबको फूड एसेस प्रोवाइड मीन्स सबको फूड एसेस हो सके। तो एक ट्रस्ट फंड भी बनाया जाएगा। फंड मीन्स क्या होता है, जहाँ पे पैसे इकट्ठे किए जाएंगे। एक वेब बेस्ड फंड भी होगा और एक ट्रस्ट फंड भी होगा ताकि अगर कोई उसके अंदर पैसे डोनेट करना चाहे तो वो भी कर सकता है, but according to conditions. Now objectives यही हैं। देखिए ऑब्जेक्टिव्स यही हैं कि जो फूड की प्रॉब्लम है एंड उसके थ्रू अगर हम किसी रिसोर्स को अच्छे से यूज़ कर पाए, कुछ नया कर पाए, एंड कोविड नाइन्टीन की वजह से भी हमें ज़रूरत है कि हम सब एक साथ रहें, इंफॉर्मेशन एक दूसरे के साथ शेयर करें एंड कुछ ऐसे प्रोग्राम्स एंड प्लान्स लेकर आएँ ताकि सॉल्यूशन मिले। एंड प्रॉब्लम तो हमें पता ही है, we need to find solution. तो इन एफर्ट्स की क्यों ज़रूरत है, क्योंकि फूड एंड एग्रीकल्चर का जो फूड प्राइस इंडेक्स आता है, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन का जो फूड प्राइस इंडेक्स आता है, उसमें देखा गया कि फूड का प्राइस जो है वो कंटिन्यूअसली बढ़ रहा है। एंड कोविड नाइन्टीन के टाइम पर, जो कि अभी भी कंटिन्यू ही है, तो 132 मिलियन पीपल ऐसे हैं जो कि अंडर नरिश्ड हैं। एंड फिर क्योंकि हमारा जो एम है वो क्या है कि हमें 2030 तक हंगर को क्या करना है, इरेड करना है, इरोड करना है, भूखमरी को ख़त्म करना है। तो कैसे ख़त्म करेंगे अगर प्राइजेस बढ़ते रहेंगे, तो इसलिए ये यूएन ने अलायंस बनाया है। I hope clear हो गया होगा। कोई डाउट रह जाए तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं।
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, what is the unique maritime cluster coming up at GIFT City in Gujarat. ये काफ़ी एग्जाम्स में पूछा भी गया है कि गिफ्ट सिटी कहाँ पर है, तो इसको ध्यान रखिएगा। तो ये गांधीनगर के अंदर है। एंड ये मैरीटाइम बोर्ड, क्योंकि आपको पता है कि गुजरात जो है वो, आ, लार्जेस्ट कोस्ट लाइन है उसकी, तो, आ, जैसे हमारी जो लैंड लाइन की कोस्ट लाइन है वो 15,200 है। एंड अगर हम कोस्ट लाइन की बात करें, मीन्स जो पानी से लगता हुआ एरिया है, तो उसकी seven one five six point six है। तो इसके अंदर भी अगर पूछा जाए कि सबसे बड़ी कोस्ट लाइन किसकी है, तो वो अपने गुजरात की है, ठीक है। तो गुजरात मैरीटाइम बोर्ड, तो मैरीटाइम समझ सकते हैं क्योंकि वहाँ पे पानी है आसपास, तो वहाँ पे जो का जो मैरीटाइम बोर्ड है वो कोशिश करता है कि कुछ मतलब Gujarat ports and development corporation के थ्रू कुछ मैरीटाइम क्लस्टर बनाए जाएं गांधीनगर के अंदर। तो ये क्या होते हैं मैरीटाइम क्लस्टर, इसके अंदर कुछ फर्म्स, कुछ इंस्टीट्यूशन, कुछ बिजनेस जो मीन्स आसपास हो, तो उनका एक ग्रुप बन जाएगा। एंड ये इंडिया में न्यू कॉन्सेप्ट है, लेकिन अगर हम वर्ल्ड में बात करें तो रॉटरडैम के अंदर, सिंगापुर के अंदर, हांगकांग, ओस्लो, शंघाई, लंदन, तो इन सब सभी जगह पर ये पहले से ही अवेलेबल है। और अगर आप ये देखेंगे तो ज़्यादातर वही एरियाज़ है जो पानी के आसपास है। नाउ अगर गुजरात मैरीटाइम क्लस्टर बनेगा तो वहाँ पर एक गुजरात मैरीटाइम यूनिवर्सिटी भी बनानी पड़ेगी ताकि थोड़ा एजुकेशन भी दे सकें। एक डिस्प्यूट रिजोल्यूशन सिस्टम भी बनाना पड़ेगा कि अगर कोई प्रॉब्लम आती है, कोई डिस्प्यूट्स आते हैं तो उसको कैसे सॉल्व किया जाए। एंड एक तरीके से एक अपॉर्चुनिटी है कि हम जो इंटरनेशनल सर्विसेज है उनका फ़ायदा भी ले सकते हैं। एक ऑफिस भी बनाना पड़ेगा डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपिंग का। क्यों? क्योंकि गुजरात के अंदर बहुत सारे पोर्ट्स हैं, 40% जो कंट्री का जो कार्गो होता है जिनसे गुड्स इधर उधर भेजे जाते हैं तो वो गुजरात ही कंट्रोल करता है, लेकिन कोई भी हमने मीन्स एंटायरली जो मीन्स वैल्यू चेन होती है उसको टारगेट नहीं कर पाए हैं। सो इसलिए ये हेल्पफुल हो सकता है। Then देखिए national investment and infrastructure fund. तो इन्वेस्टमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर से आपसे आपको पता चल रहा होगा कि कुछ पैसे जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए खर्च किए जाएंगे। एंड सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो इस फंड के अंदर 6000 करोड़ रुपए इक्विटी के थ्रू मीन्स लगाने के लिए जा रही है। तो 2015 में गवर्नमेंट ने इसे इस्टेब्लिश किया था 40,000 करोड़ रुपए के साथ, ताकि कुछ green field, brown field and कुछ जो स्टॉल्ड मीन्स जो ख़राब इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स हो चुके हैं उनको ठीक किया जा सके, ठीक है। तो ये एक category second alternative investment fund है। इनको बताइएगा ग्रीन फील्ड ब्राउन फील्ड क्या होता है, this is very easy and थोड़ा सा सर्च कीजिएगा। तो इंडियन गवर्नमेंट जो है वो इसके अंदर 49% पैसा इन्वेस्ट करेगी एंड बाकी जो पैसा इन्वेस्ट करेंगे वो कोई थर्ड पार्टी होगा। इसके अंदर जो, अ, मीन्स आप एनर्जी के अंदर, ट्रांसपोर्टेशन के अंदर, हाउसिंग, वाटर, वेस्ट मैनेजमेंट, तो इन सब रिलेटेड प्रोजेक्ट्स के अंदर, अ, इन्वेस्टमेंट की जाएगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, what is a bulk drug park and why does Himachal Pradesh want one. तो बल्क ड्रग पार्क क्या होता है एंड हिमाचल प्रदेश ऐसा क्यों चाहता है कि वहां पर भी एक, अ, ड्रग पार्क बने। तो देखिए सेंट्रल गवर्नमेंट ऐसे 3 पार्क्स बनाने जा रही है। Now bulk drugs जो होते हैं वो बहुत ज़रूरी होते हैं फॉर एपीआईज।
एपीआईज होते हैं एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट। ये ऐसे इंग्रेडिएंट होते हैं जो किसी ड्रग या मेडिसिन के अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। एंड इसी की वजह से जो मीन्स, जो हमें बॉडी के अंदर, जैसे मान लीजिए अगर किसी को कुछ प्रॉब्लम है एंड उसके खिलाफ अगर हमें कुछ एंटीबॉडीज़ अपनी बॉडी में प्रोड्यूस करनी है तो उसके लिए ड्रग एंड मेडिसिन में ये होने बहुत ज़रूरी होते हैं। जैसे कि पैरासीटामोल, बुखार में, फीवर में दिया जाता है। तो ये जो एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स हैं, इसमें देखिए पहले इंडिया जो था वो मीन्स बोल सकते हैं आत्मनिर्भर था एक तरीके से, बहुत कम इम्पोर्ट करना पड़ता था। लेकिन धीरे धीरे चाइना से हमारा इम्पोर्ट इतना ज़्यादा हो गया कि अपनी कंट्री में ही एपीआई जो है वो बहुत कम है। एंड ये भी कारण है कि क्यों हम चाइना के साथ ज़्यादा रिस्क जो है वो नहीं ले सकते लड़ाई वगैरह का। तो एपीआई जो होते हैं वो बेसिक रॉ मटेरियल होते हैं एंड इन्हें की स्टार्टिंग मटेरियल कहते हैं। अगर ये होंगे तभी आगे दवाई बनेगी। तो केमिकल कंपाउंड्स जो होते हैं फिर आगे बनते हैं, but these are the starting material. Now India bulk drug parks क्यों बनाने जा रहा है? क्योंकि इंडिया जो है वो पूरे वर्ल्ड के अंदर one of the largest pharmaceutical industries है। अगर हम वॉल्यूम के बात, बारे में बात करें तो थर्ड लार्जेस्ट है, ठीक है। तो one of the largest means third largest है, मीन्स हम लोग इतने ड्रग्स जो है वो बनाते हैं एंड हमें चाइना पर डिपेंड रहना पड़ता है एपीआईज के लिए, ठीक है, की स्टार्टिंग मटीरियल के लिए, जिसकी वजह से हमारी कंट्री के जो मैन्युफैक्चरर्स हैं उन्हें कहीं ना कहीं एक सेटबैक भी मिला कोविड नाइन्टीन के टाइम पर कि जो चीज़ें हम जल्दी बना सकते थे वो हम नहीं बना पाए। तो अब इंडिया चाहता है कि सेल्फ रिलायंस बने, बल्क ड्रग पार्क्स बने एंड इंफ्रास्ट्रक्चर की फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करके लोगों को एंड ऑर्गेनाइजेशंस को, ठीक है। तो इसके अंदर ये भी ध्यान रखिएगा कि हिमाचल प्रदेश के अंदर जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वो 70% कॉस्ट प्रोवाइड करेगा, अगर दूसरी हिल स्टेट्स होंगी तो उसके लिए 90%। एंड सेंटर जो है वो मैक्सिमम 1000 करोड़ ही दे सकता है पर पार्क। एंड स्टेट ने प्रपोज किया है कि एक साइड ऐसी होनी चाहिए एरिया के अंदर जो 1000 करोड़ से क्या हो, एकड़ आएगा, सॉरी यहाँ पर करोड़ नहीं आएगा, 1000 एकड़ से कम जगह ना हो। एंड अगर हिल स्टेट्स हैं तो सात सौ करोड़, सात सौ एकड़ से कम जगह नहीं होनी चाहिए, वहीं पर ये पार्क्स बनेंगे। Then देखिए कलवारी क्लास ऑफ सबमराइंस। देखिए अगर आपको वीडियो के अंदर कोई भी डाउट आता है तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर लिख सकते हैं एंड प्लीज़ वीडियोस को शेयर ज़रूर किया कीजिए, पसंद आती है तो लाइक भी करा कीजिए, ठीक है। तो एंड I want कि आप वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हमारे जो सब्सक्राइबर्स हैं, जो व्यूअर्स हैं वो भी बढ़े, ठीक है, एंड हम हमारा चैनल भी ग्रो हो। ओके, चलिए कलवारी क्लास ऑफ सबमराइंस। तो इंडिया का fifth Kalvari class diesel electric attack submarine I N S Vagir, तो ये नाम ध्यान रखिएगा, ये अभी लॉन्च किया गया है मुंबई के मझगांव डॉक के अंदर, ठीक है। तो मुंबई जो है वो उसके आसपास भी काफ़ी पानी वाला इलाका है ना, तो इसीलिए वहाँ पर ये फिफ्थ है, ठीक है। अभी हम बाकी चार भी पढ़ेंगे, जैसे I N S Kalvari fifth है, इसके पहले I N S Khanderi है, I N S Karanj है, I N S वेला है, I N S Vagsheer है।
तो कलवारी क्लास क्या है, इसके अंदर डीजल से इलेक्ट्रिक ट्रांसमिशन सिस्टम है इसके अंदर एंड ये इसकी सबमराइंस को भी अटैक कर सकता है। मींस ये इस तरीके से डिज़ाइन हुआ है कि ये जो आ, कुछ जैसे वेसल्स होते हैं अगर वो सिंक हो रहे होते हैं तो उन्हें भी टारगेट कर सकता है काफ़ी ईजीली। अगर लड़ाई होती है, एंटी वॉरशिप होती है तो उसमें भी यूज़ किया जा सकता है, सबमराइन ऑपरेशंस में यूज़ किया जा सकता है। प्रोजेक्ट 75 के टाइम अकॉर्डिंग इसको बनाया गया है एंड इसका जो डिज़ाइन है वो स्कॉर्पियन क्लास की तरह है, ठीक है। एंड इसे किसने बनाया है, इसे बनाया है मैजागॉन डॉक लिमिटेड ने। मैं अभी आपको इसकी डायग्राम दिखाऊंगी कि किस तरीके का स्कॉर्पियन क्लास होता है। So I will show you the screenshots. Okay, now ये थोड़े नेम्स ध्यान रखिएगा, जैसे कलवारी का मतलब होता है टाइगर शार्क, वागीर का मतलब होता है फिश, सैंड फिश, खंडेरी का मतलब ये छत्रपति शिवाजी का एक आइलैंड फोर्ट था, करंज का मतलब एक आइलैंड है मुंबई के साउथ के अंदर पड़ता है। ओके, तो इंडिया सबमराइन फ्लीट जो इंडिया है वो उसके पास एक सबमराइन एंड है। अगर हम न्यूक्लियर पावर की बात करें जैसे that is of Chakra and Arihant, and इसके साथ 14 ऐसे सबमराइंस हैं जो कि डीजल इलेक्ट्रिक में काम करते हैं, ठीक है। तो मीन्स जिसके थ्रू डीजल के थ्रू वो चलाए जाते हैं, that is Kalvari, Shishumar and Sindhughosh, ठीक है। तो नेम्स ध्यान रखिएगा, ये तीनों डीजल इलेक्ट्रिक है एंड आपका जो है न्यूक्लियर पावर जो है वो चक्र है, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा आप सब। चलिए, इंडिया जो है वो एक डीप सी मिशन लॉन्च करने जा रहा है, तो समुद्र के नीचे उतरने वाला है इंडिया एंड कुछ लोगों को भेजेगा कि एक्सप्लोर कीजिए। तो डीप सी ओशियन को क्या करना है, एक्सप्लोर करना है एंड ये इसी तरीके से एक्सप्लोर करना है जैसे आप स्पेस को एक्सप्लोर करते हैं। तो ये इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन ने 35 साल पहले ये ऑप्शन आ, ये जो प्रोग्राम था ये शुरू किया था कि डीप सी माइनिंग करनी है, पानी के नीचे जाना है रोबोटिक्स टेक्नोलॉजी के थ्रू एंड फिर हमें कुछ चीज़ें पता करनी है। तो दो प्रोजेक्ट्स हैं, एक है डीसैलिनेशन प्लांट, दूसरा है सबमर्सिबल व्हीकल, ठीक है। तो ये दो हैं एंड सबमर्सिबल व्हीकल के अंदर जो डेप्थ है वो कम से कम 6000 मीटर की एक्सप्लोर करनी पड़ती है। चलिए डीसैलिनेशन प्लांट अभी हम देखेंगे। नाउ क्यों ओशियन के अंदर उतरना ज़रूरी है, क्यों समझना ज़रूरी है, तो क्यों क्या, ताकि हम कॉन्टिनेंटल शेल्फ देख पाएँ, एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन्स हमारे जो है वो बढ़ पाए एंड एक सेंट्रल इंडियन ओशियन बेसिस के अकॉर्डिंग भी हमें अपनी कैपेबिलिटीज़ को डेवलप करना है ताकि हम और रिसोर्सेज को एक्सप्लोर कर सकें। जो ये सेंट्रल इंडियन ओशियन बेसिस है ये इसके अकॉर्डिंग इंडिया कहता है कि 75,000 किलोमीटर स्क्वायर जो है वो UN international sea bed authority ने हमें दिया हुआ है कि आप इस एरिया को एक्सप्लोर कीजिए, यहाँ से पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स निकालिए एंड यहाँ का जो सी आई ओ बी है मीन्स जो सेंट्रल इंडियन ओशियन बेसिन है, यहाँ पर आयरन है, मैंगनीज है, निकल है, कोबाल्ट है, ठीक है। अगर 10% रिकवरी भी हो पाएगी तो हम अगले 100 साल तक की जो एनर्जी रिक्वायरमेंट है उसको फुलफिल कर पाएंगे, इसलिए ही ये ज़रूरी है। Then हमने बात करी पॉलीमेटेलिक नोड्यूल्स के बारे में, पता चलेगा इन्हें मैंगनीज नोड्यूल्स भी कहते हैं, पोटैटो शेप्ड होते हैं।
एंड ये डीप सी के अंदर मिलते हैं। चलिए नेक्स्ट है what are desalination plants. अभी हमने किया था कि डीसैलिनेशन प्लांट, तो ये उद्धव ठाकरे जो सीएम है मुंबई के, मुंबई के नहीं सॉरी महाराष्ट्र के, तो उन्होंने मुंबई का पहला डीसैलिनेशन प्लांट जो है वो क्लियर कर दिया है। अब इसके थ्रू क्या होगा, मई और जून के महीने में जब बहुत गर्मी होती है तो वहाँ पे वहाँ के लोगों को 2000 मिलियन लीटर जो पानी है वो अवेलेबल करवा पाएंगे। तो ये बृहन बृहन मुंबई म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन ने ये प्लानिंग की थी एंड इसको किसी प्राइवेट प्लेयर को भी ये दिया जा सकता है कि भाई कोई प्राइवेट पर्सन अगर अच्छे से काम कर पाए तो उन्हें, कोई भी अगर प्राइवेट फर्म ये चाहती है तो उनको पहले एक प्रपोजल देना पड़ेगा एंड अगर मान लीजिए कि नेगोशिएशंस नहीं हो पाती हैं तो फिर किसी और बिटर को बुलाया जाएगा। नाउ ये डीसैलिनेशन प्लांट्स क्या होते हैं, यहाँ पे जो नमकीन जो पानी होता है उसको साफ पानी के अंदर मीन्स बिना नमक के पानी के अंदर कन्वर्ट किया जाता है ताकि जो पानी है उसको पिया जा सके। तो इस प्रोसेस को रिवर्स ऑस्मोसिस कहते हैं, जहाँ से जो हाई सॉल्यूट कंसंट्रेशन से लो सॉल्यूट कंसंट्रेशन तक एक मेम्ब्रेन के थ्रू जो सॉल्वेंट्स है उनको पुश किया जाता है। एंड इस मेम्ब्रेन में जो माइक्रोस्कोपिक पोर्स होते हैं वो वाटर को तो जाने के लिए अलाउ कर देते हैं लेकिन सॉल्ट को नहीं जाने देते, तो सॉल्ट वहीं रह जाता है। एंड जो जैसे आपने घर में देखा होगा, अगर आरओ सिस्टम अगर आपने देखा है तो सॉल्ट नहीं जा पाता है एंड सिर्फ पानी बाहर निकल कर आता है, ठीक है। तो ये जो प्लांट्स है ये ऐसे एरियाज में सेटअप किए जाएंगे जहाँ पे सी वाटर हो। एंड अगर बात करें तो इंडिया में तमिलनाडु ने पहले से ही दो सैलिनेशन प्लांट्स बनाए हुए हैं, एक चेन्नई में बनाया था 2010 में एंड फिर 2013 में भी बनाया था। गुजरात एंड आंध्र प्रदेश भी इस तरीके के आइडियाज़ को एक्सप्लोर कर रहा है। अब इसके चैलेंजेस ये हैं, तो इसमें खर्चा बहुत आता है एंड जो इसका बाय प्रोडक्ट मीन्स जो एक तरीके से जो वेस्ट बचेगा वो इतना हाईली कॉन्सेंट्रेटेड ब्राइन है कि उसको कहाँ पे डिस्पोज ऑफ करेंगे। So this these are the two problems. Then देखिए dry swab direct R T P C R method, तो ये कोविड नाइन्टीन के लिए जो चेकअप होता है तो इसके अंदर जैसे जो नोज़ होती है उसके अंदर एक वो डालते हैं एंड एक मीन्स इंस्ट्रूमेंट डालते हैं, तो उसके बाद जो वो लिक्विड आता है तो लिक्विड को ना यूज़ करके ड्राई स्वैब को यूज़ करना है ताकि कोविड नाइन्टीन टेस्टिंग जो है वो बढ़ पाए। एंड इसको Indian Council of Medical Research ने भी अप्रूव कर दिया है, ठीक है। बनाया किसने है, सी एस I R ने बनाया है। अप्रूव किसने किया है, I S I C M R ने अप्रूव किया है। सी एस I R क्या है, सी एस I R है आपका C S I R Centre for Cellular and Molecular Biology ने इसे बनाया है। पहले क्या होता था, जैसे नासो फैरेंगियल या फिर ओरो फैरेंगियल जो स्वैब नेवल्स होते थे उनको कलेक्ट किया जाता था तो लिक्विड फॉर्म में कलेक्ट कलेक्ट किया जाता था। तो जब उसको अगर मान लीजिए एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफ़र करना है तो लीकेज का डर रहता था, जिसकी वजह से काफ़ी हैवी पैकेजिंग की ज़रूरत होती थी। लेकिन dry swab direct R T P C R method के थ्रू अब जो नेसल स्वैब है वो एक ड्राई स्टेट में सूखे तरीके से इकट्ठा किया जाएगा, जिससे ट्रांसपोर्टेशन एंड हैंडलिंग क्या हो जाएगी, आसान हो जाएगी। तो इस मेथड से जो I R ए का जो आइसोलेशन है वो भी ओमिट हो पाएगा, मीन्स किसी को आइसोलेट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एंड ये जो किट है इसको, अ, डायरेक्ट R T P C R जो किट है इसको Indian Council of Medical Research ने भी रिकमेंड किया था। तो इसके अंदर एक तो कॉस्ट इफेक्टिव है, ईजीली इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई न्यू किट्स की ज़रूरत नहीं है, मैन पावर भी ज़्यादा कुछ खास ऐसे चाहिए नहीं एंड जल्दी जल्दी टेस्टिंग हो पाएगी। चलिए नेक्स्ट करते हैं software technology parks in India, that is S T P I. तो 400 करोड़ रुपए जो है वो अलग-अलग सिटीज़ में इन्वेस्ट करने के लिए जा रहे हैं। नाउ ये है क्या सॉफ्टवेयर टेक्नोलॉजी पार्क्स? तो ये आपके एक ऑटोनॉमस सोसाइटी है, ministry of environment, ministry of electricity and information technology के अंदर आती है। 1991 में बनी थी। ऑब्जेक्टिव यही है कि हमें अपनी कंट्री के अंदर जो एक्सपोर्ट है सॉफ्टवेयर का उसको बढ़ाना है। एंड इसके जो गवर्निंग काउंसिल चेयरमैन होते हैं वो यूनियन मिनिस्टर होते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के। और भी कुछ इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं जैसे सॉफ्टवेयर, ये सब पार्क्स, टेक्नोलॉजी स्कीम्स वगैरह बनाना, जो छोटे एंटरप्रेन्योर्स हैं उनको इस तरीके का एनवायरनमेंट दे ताकि वो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के अंदर अच्छा काम कर सके। देन देखिए E O S zero one India का लेटेस्ट अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। देखिए अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट क्या होती है, जैसे ये अर्थ है तो यहाँ पे कहीं पे सैटेलाइट लगा देंगे एंड फिर ये अर्थ को क्या करेगी, ऑब्जर्व करेगी। तो ये नई सैटेलाइट है that is E O S zero one. तो ये I S R O का पहला मिशन होगा। इससे पहले 11 दिसंबर को लास्ट ईयर 2019 में RISAT two B R launch किया गया था। तो अब E O S zero one launch किया गया है। ये एक अनदर रीसेट है that is radar imaging satellite है एंड ये काम करेगी RISAT two B and two B R I के साथ। इसके ऊपर वेदर का, फॉग, क्लाउड, इन सब का कोई असर नहीं पड़ता। एंड इससे ये देखे जा सकते हैं कि जैसे कहाँ पर कितना फॉरेस्ट है, किस तरीके से हम अपने रिसोर्सेज को यूज़ करें, मिट्टी देखी जा सकती है अलग-अलग जगह की। चलिए नेक्स्ट करते हैं 30 मीटर टेलीस्कोप। देखिए काफ़ी सारे टॉपिक्स ऐसे हैं जो हम एक साल से रिपीट कर रहे हैं, तो अगर आप कंटिन्यूअसली करंट अफेयर्स की वीडियोस को फॉलो करेंगे so believe me current affairs आपके लिए बहुत ईजी हो जाएगा। सो I request कि आप कंटिन्यूअसली सभी वीडियोज़ को देखें। एंड अगर आप नेक्स्ट ईयर के प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं तो जनवरी से अगर आप कर सकते हैं तो करिएगा, अदरवाइज मई से तो करने ही करने हैं। नेक्स्ट देखते हैं 30 मीटर टेलीस्कोप। तो 30 मीटर टेलीस्कोप भी हमने काफ़ी बार किया है एंड इसके अंदर जो इंडियन एस्ट्रोनॉमर्स है वो 2020 के physics Nobel laureate professor Andrea Ghez के साथ मिलकर कुछ इंस्ट्रूमेंट्स बनाने वाले हैं। तो ये एक एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जर्वेटरी है, इसके साथ एक बहुत बड़ा टेलीस्कोप लगाया जाएगा। फंड जो है वो, अ, ऑर्गेनाइजेशंस दे रही हैं कनाडा की, चाइना की, जापान, इंडिया एंड यूएसए की। तो यहाँ पे इंडिया एंड जो चाइना है वो एक साथ है, तो इसको थोड़ा ध्यान रखिएगा। इसकी जो लोकेशन है वो मोना किया है, यूएस स्टेट है हवाई, वहाँ पर है ये। एंड इससे साइंटिस्ट को जो ऑब्जेक्ट्स काफ़ी फेंटर होते हैं, मीन्स दिखते नहीं है यूनिवर्स से एंड, uh, यूनिवर्स में हमसे काफ़ी दूर है, तो इस 30 मीटर टेलीस्कोप से वो फेंटर ऑब्जेक्ट्स भी स्टडी कर पाएंगे कौन, साइंटिस्ट।
Then देखिए स्पेस एक्स नासा का नया क्रू वन मिशन लॉन्च, तो ये क्या है? तो नासा ने अपना नया SpaceX Crew Dragon capsule and Falcon nine racket rocket इनको बनाया है, ठीक है, एंड इनको सर्टिफिकेशन भी दे दी गई है। अब ये लोग स्पेस स्टेशन के अंदर जाएँगे एंड रेगुलर फ्लाइट्स को ऑपरेट करेंगे, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, this is can means to operate regular flights. क्या स्पेस एक्स का Crew Dragon capsule and Falcon nine rocket बहुत इंपॉर्टेंट है। तो स्पेस एक्स क्रू ड्रैगन जो है वो नासा के कैनेडी स्पेस सेंटर से जाएगा, फ्लोरिडा में एक जगह है कैनेडी स्पेस सेंटर, वहाँ से इसको लॉन्च किया जाएगा, ठीक है, क्रू ड्रैगन को। नाउ ये क्रू वन मिशन क्या होता है? ये नासा का एक क्रू प्रोग्राम है जिसका ऑब्जेक्टिव है कि हम स्पेस के बारे में जाने, कम पैसों के अंदर जाने, ठीक है, ज़्यादा खर्चा ना लगे। एंड ये इस तरीके की पहली ऑपरेशनल फ्लाइट होगी जो कि फैल्कॉन नाइन रॉकेट के थ्रू जाएगा इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में। एंड फर्स्ट है मीन्स तीन जाने वाले हैं, तो 2020 से 2021 तक उसमें ये पहला है क्रू ड्रैगन, ठीक है, ध्यान रखिएगा Crew Dragon capsule. So this is SpaceX Crew Dragon capsule, NASA का है। फोर एस्ट्रोनॉट्स को लेके जाएँगे एंड वहाँ पे जो स्टेशन जो क्रू है वहाँ पे सेवन मेंबर्स हो जाएँगे एंड फिर ये रिसर्चेज वगैरह वहाँ पर करेंगे। नाउ ये जो मेंबर्स हैं ये क्या करेंगे वहाँ पर जाके, माइक्रोग्रेविटी स्टडीज़ करेंगे, ठीक है, जैसे ग्रेविटी में कितना डिफरेंस आता है, एंड रिसर्चेस करेंगे, देखेंगे कि क्या हम कोई फूड जो है वो नया इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं एंड फिर उसको इंडिया पर लाकर, क्या इंडिया नहीं सॉरी धरती पर लाकर अगर हम कुछ डाइट के अंदर इम्प्रूवमेंट कर सके, सैम्पल्स कलेक्ट करेंगे, ओके, एंड फिर कंटिन्यू करेंगे अपनी स्टडी। एक और एक्सपेरिमेंट ध्यान रखिएगा, ये स्टूडेंट्स ने बनाया था, that is genes in space seven. ये भी इसीलिए बनाया गया था ताकि स्पेस फ्लाइट से ब्रेन की फंक्शनिंग पर कितना असर पड़ता है ये पता लगाया जा सके, ठीक है। So this is also very important. Then देखिए what is Ariel space mission adopted by European Space Agency. तो ये ध्यान रखिएगा नासा का है स्पेस एक्स एंड एरियल है किसका, यूरोपियन स्पेस एजेंसी का। तो एरियल एक atmospheric remote sensing infrared exoplanet survey है जो कि 2029 के अंदर लॉन्च किया जाएगा। इसके अंदर देखिए हमारे जो जो यूनिवर्स है उसके अंदर बहुत सारे एक्सोप्लैनेट्स हैं एंड उनके बारे में स्टडी की जाएगी किसके थ्रू, एरियल के through, that is atmospheric remote sensing infrared exoplanet. जो एक्सोप्लैनेट है वो देखेंगे कि एक्सप्लोरर जो है वो देखेंगे कि ये जो एक्सोप्लैनेट्स है ये कैसे बने। तो ये पहला मिशन होगा जो कि उनके कॉम्पोजिशन एंड थर्मल स्ट्रक्चर को पढ़ेगा। तो इससे हमें पता चलेगा कि क्या कंडीशंस होती हैं, कैसे प्लैनेट बनता है एंड किस तरीके से लाइफ जो है वो इमर्ज होती है। तो इसके अंदर टेलीस्कोप्स यूज़ किए जाएँगे एंड इनडायरेक्ट मेथड्स भी यूज़ किए जाएँगे। जो स्टार है वो कब डिम होता है, क्यों होता है एंड जब डिम होता है तो क्या प्लैनेट उसके आसपास से पास होता है।
तो नासा का जो केपलर स्पेस टेलीस्कोप है वो भी इस मेथड को यूज़ करता है। ग्रेविटेशनल सेंसिंग करना, वॉबलिंग मेथड यूज़ करना, तो इन सब के थ्रू देखा जाएगा। तो एक्सोप्लैनेट्स को पढ़ेंगे तो उससे ये भी हमें पता चलेगा कि अर्थ पर कैसे लाइफ स्टार्ट हुई एंड अगर कुछ एविडेंस है तो ह्यूमंस कैसे आए थे अर्थ के ऊपर, ठीक है। तो इस तरीके के बारे में हमें पता चलेगा। एंड चार हज़ार से भी ज़्यादा एक्सोप्लैनेट्स हैं हमारे यूनिवर्स के अंदर। एंड एक ये ध्यान रखिएगा, प्रॉक्सिमा सेंटोरी बी, तो ये अर्थ का, अर्थ से सबसे क्लोजेस्ट एक्सोप्लैनेट है, सिर्फ फोर लाइट ईयर्स दूर है। लाइट ईयर्स आप देखिएगा कि कितना होता है, ठीक है, ये आपको ज्योग्राफी के चैप्टर थर्ड या फोर्थ में मिल जाएगा इलेवेंथ के अंदर। एंड ये इन सॉरी हैबिटेबल जोन माना गया है स्टार का, मीन्स यहाँ पे लिक्विड है एंड जहाँ पे लिक्विड हो जाएगा, एटमॉस्फेयर हो जाएगा, तो वहाँ पर क्या हो जाएगा, इंसान के रहने के चांसेस बढ़ जाते हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं what is Sentinel six satellite and ये इंपॉर्टेंट क्यों है। तो Copernicus Sentinel six Michael Freilich satellite अब ओशियंस को मॉनिटर करेगी, this is for ocean, ठीक है। एंड ये लॉन्च की जाएगी कैलिफोर्निया से, अभी हमने पढ़ा था फैल्कॉन नाइन रॉकेट वहाँ से, एंड ये नेक्स्ट मिशन का पार्ट होगी। तो ये सी के बारे में पढ़ेगी, इसको JASON continuity of service mission भी कहा गया है। एंड देखेंगे कि ओशियन की हाइट कितनी है। इसे बनाया है यूरोपियन स्पेस एजेंसी ने, नासा ने एंड यूमेटसैट ने, that is European Organisation for Exploitation of Meteorological Satellites, USA के National Ocean and Atmospheric Administration, European Union ने एंड जापान का भी जो uh, फ्रांस का, सॉरी फ्रांस का जो नेशनल सेंटर है स्पेस स्टडीज़, उसके, उसने भी इसको लॉन्च किया है, ठीक है। तो क्या नेम है, ध्यान रखिएगा, नेम है सेंटिनल सिक्स सैटेलाइट, तो ये ध्यान रखिएगा। इसको और क्या नाम दिया गया है, Japan continue JASON continuity of service, that is J C S. तो इसमें देखा जाएगा कि जो सी लेवल है वो कितना राइज हो रहा है एंड कितना टाइम लगता है अगर हम आ, कुछ भी चीज़ ऐसे डालते हैं ओशियन में, नीचे जाकर वापस ऊपर आने में कितना टाइम लगता है, बीच में कितने वाटर वेपर मिलेंगे, सो ऑल this, ताकि सीजनल कंडीशंस जैसे एल नीना ला नीना क्या होता है, तो ये आप ज्योग्राफी से भी पढ़ सकते हैं एंड करंट अफेयर्स के अंदर भी ये बार बार आता रहता है। तो अगर हमें ओशियन की हाइट पता चल जाएगी तो हमें पता चलेगा कि ओशियन का जो हीट बजट है उसमें क्या चेंजेस होते हैं। दूसरी और कुछ सैटेलाइट्स के नाम हैं जैसे कि the TOPEX, Poseidon, Jason one, O S T N, Jason two, ठीक है। चलिए I S R O Shukrayaan, तो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन का शुक्रयान, ये वीनस ऑर्बिटर मिशन है। वीनस को पढ़ेगा चार साल तक, वीनस का स्ट्रक्चर, कॉम्पोजिशन एंड डायनामिक्स देखेगा, ठीक है। G S L V M K second rocket से ये लॉन्च किया गया एंड ये वीनस के fifth five hundred multiply sixty thousand kilometre area को मीन्स वहाँ पे आसपास घूमेगा एंड उसके बाद धीरे धीरे उसके पास चला जाएगा। तो वीनस को पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि उसको अर्थ की ट्विन सिस्टर कहा जाता है। अर्थ के जैसा size, mass, density, bulk composition and gravity है। दोनों का एक ओरिजिन बताया जाता है वीनस एंड अर्थ का। दोनों के दोनों 4.5 बिलियन ईयर्स पहले बने थे।
एंड ये माना जाता है कि वीनस जो है वो अर्थ के कंपैरिजन में सन से ज़्यादा थर्टी परसेंट क्लोजर है, जिसकी वजह से वहाँ पे ज़्यादा सोलर फ्लक्स होता है। Then देखिए चेंज फाइव प्रोब, तो चेंज फाइव प्रोब सी से चेंज, सी से चाइना, तो चाइना ने एक अनमैंड स्पेसक्राफ्ट, मतलब उसके अंदर कोई इंसान बैठकर नहीं जाएगा, अपने एक मिथिकल चाइनीज मून गॉडेस के नाम पर इसका नाम रखा गया है। ये जो रॉकेट होगा इसके अंदर चार पार्ट्स होंगे, जैसे अपना चंद्रयान भेजा था उसके अंदर भी कोई इंसान बैठकर नहीं गया था, तो ऐसे यहाँ पे है एक ऑर्बिटर होगा, एक रिटर्नर होगा, एक असेंडर होगा, एक लैंडर होगा। ऑब्जेक्टिव यही होगा कि वहाँ पे जाए, सैंपल्स कलेक्ट करें। एंड चाइना ऐसी थर्ड कंट्री होगी जो कि सैंपल्स कलेक्ट करेगी मून से। आपको पता होगा यूएस में नील आर्मस्ट्रॉन्ग गए हुए हैं 1960 में, सोवियत यूनियन गया हुआ है 1970 में। तो इसके अंदर साइंटिस्ट को हेल्प मिलेगी मून के ओरिजिन, फॉर्मेशन, वॉल्केनिक एक्टिविटी के बारे में जानने के लिए। एंड लोकेशन इन्होंने कौन सी चूज़ की है, Oceanus Procellarum, ocean of storms, ये जगह चूज़ की है। यहाँ से ये टू के जी सरफेस मटीरियल लेकर आएँगे, ठीक है। तो ये आ, अगर ये इनका मिशन सक्सेसफुल हो जाता है तो चाइना पहले चार लिस्ट में शामिल हो जाएगा। एक तो पहला वो नेशन बन जाएगा जो कि मून से कुछ सरफेस लेकर आएगा, अभी बोला ना टू के जी लेकर आएँगे, सैंपल कलेक्ट करके लाएँगे। एंड पहले होंगे जो कि लूनर ऑर्बिट के अंदर अनमैंड चले जाएँगे, because हमारा चंद्रयान भी फेल हो गया था, एंड अर्थ में लेकर आएँगे, ठीक है। तो ये इस तरीके का फर्स्ट टाइम है, मींस अर्थ को to return to the earth with soil samples is escape velocity, ठीक है। तो ये थोड़ी साइंटिफिक टर्म्स होती हैं। चलिए नेक्स्ट, जापान का हायाबुसा टू स्पेसक्राफ्ट जो है वो एस्टेरॉयड से सॉइल सैंपल्स लेकर आएगा। तो जापान का हायाबुसा टू एस्टेरॉयड राइगू से, मीन्स एक साल पहले गया था एंड अब अर्थ पर वापस आने वाला है, ठीक है, दिसंबर सिक्स में साउदर्न ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है। तो सॉइल सैंपल्स जो होंगे वो क्लू देंगे कि भाई सोलर सिस्टम का ओरिजिन कैसे हुआ। तो ये एस्टेरॉयड से डाटा कलेक्ट करेगा। एंड जापान की स्पेस एजेंसी जाक्सा, तो ये लॉन्च किया गया था तीन दिसंबर 2014 को। फिर ये मीन्स राइगू से, Ryugu is the asteroid, asteroid के साथ ये मिला सत्ताईस जून 2018 को। एंड इसके अंदर बहुत सारे पेलोड्स हैं, छोटे छोटे रोवर्स हैं जो कि डाटा कलेक्ट करेंगे। तो राइगू एक सी टाइप एस्ट्रॉयड है एंड सी टाइप का मतलब इसके अंदर ऑर्गेनिक मैटर, ट्रैप्ड वाटर भी है एंड ये हेल्प करता है कि भाई लाइफ जो है वहाँ पर ओरिजिनेट हो पाए। Then देखिए fast radio burst detected in the Milky Way for the first time. पहली बार जिस गैलेक्सी में हम रहते हैं, मिल्की वे गैलेक्सी, आकाश गंगा जिसे कहते हैं, वहाँ पे फास्ट रेडियो बर्स्ट जो है वो पाए गए and for the very first time. तो ये काफ़ी बार दूसरी गैलेक्सीज में होते रहते हैं। तो ये थ्री थाउजेंड टाइम्स जो थे ज़्यादा ब्राइटर थे और बाकी किसी मैग्नेटर से। तो एफ आर बीज कैसे जनरेट होते हैं, तो ये एक रेयर टाइप के न्यूट्रॉन स्टार्ट होते हैं, न्यूट्रॉन स्टार्ट होते हैं जिन्हें मैग्नेटर भी कहते हैं। टाइप होता है एक तरीके से न्यूट्रॉन स्टार का एंड इन्हें मोस्ट पावरफुल मैग्नेट्स कहा जाता है।
फाइव थाउजेंड ट्रिलियन टाइम से ज़्यादा पावरफुल होते हैं ये अर्थ से। ठीक है, तो ये मैग्नेटर से आते हैं जिन्हें कहते हैं S G R nineteen thirty five plus two one five four. तो ठीक है, तो ये आप थोड़ा लर्न करिएगा। चलिए, scheme on fortification of rice, तो ये हम काफ़ी टाइम से पढ़ रहे हैं। तो फिफ्टीन स्टेट्स ने और सेंट्रली स्पॉन्सर्ड स्कीम को मान लिया है एंड उसका डिस्ट्रीब्यूशन करेंगे अब ये फोर्टिफाइड राइस का। तो तीन साल के लिए ये स्कीम अप्रूव्ड हुई थी। राइस फोर्टिफिकेशन का मतलब होता है राइस के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स हैं वो बढ़ाना, विटामिन्स मिनरल्स को बढ़ाना, ताकि जो राइस है उसकी न्यूट्रिशनल क्वालिटी इंप्रूव हो सके। राइस एक इंपॉर्टेंट स्टेपल फूड है, हर दिन दो बिलियन लोग चावल खाते हैं एंड एशिया एंड अफ्रीका के अंदर खासकर जो रेगुलर मिल्ड राइस होता है उसके अंदर इतने माइक्रो न्यूट्रिएंट्स नहीं होते, सिर्फ कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं। लेकिन अगर उस राइस को फोर्टिफाइड कर दिया जाए तो उसके अंदर vitamin A, B one, B two, folic acid, iron and zinc बढ़ जाता है, तो इसीलिए फोर्टिफिकेशन करते हैं। पी फाइजर वैक्सीन हम कल करेंगे। So thank you so much. Page number one one four तक कर लिया है। I know videos थोड़ी डिले हो रही है but I am trying my best and, uh, मैं कोशिश करूंगी कि आपका तीन चार दिन के अंदर ये कंप्लीट हो जाए एंड then फिर दिसंबर का स्टार्ट करेंगे। Till then if you want this P D F you can write to my, you can write to my email I D जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। And please share, like, like share करें वीडियोस को, सब्सक्राइब कीजिए। को-, कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन के अंदर ज़रूर लिखिएगा। Okay, so thank you.